नमस्कार दोस्तों, जगह की कमी है, घर में मेंबर्स की संख्या ज़्यादा है, बड़ा सा घर चाहिए कम जगह में, मतलब ज़्यादा बेडरूम चाहिए आपको, तो इस वाले घर के डिज़ाइन पे बिल्कुल आपको एक बार गौर फरमाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बहुत ही कम जगह में मैं आपको अंदर भी लिए चलूँगा, हर एक रूम का डायमेंशन दूंगा, कितने बेडरूम्स है, कितने बाथरूम है, क्या कुछ बनाया गया है, किचन कैसा बनाया गया है, हर कुछ दिखाऊंगा दोस्तों। बशर्ते आप वीडियो को लाइक दे करके चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए। सबसे पहले मैं आपको घर के अंदर लिए चलता हूँ। इस वाले घर में दो एंट्रेंस का ऑप्शन है, प्राइमरी या फिर मेन एंट्रेंस इसको बोल सकते हैं पोर्टिको के साथ में, और सेकेंडरी या फिर दोस्तों के पास जगह नहीं है तो इसको ब्लॉक भी किया जा सकता है, ठीक है। इनके पास जगह था तो सेकेंडरी एंट्रेंस यहाँ से दिया गया है, प्राइमरी एंट्रेंस इनका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो इस तरीके के पोर्टिको मुझे तो बहुत पसंद आते हैं दोस्तों, खासतौर पे हल्का सा जो ग्रामीण क्षेत्र होता है उसमें ये काफ़ी फिट बैठते हैं और बहुत ही शानदार इनका लुक आता है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इस तरीके का जो पोर्टिको है ये आपको कैसे लगते हैं। दोस्तों ये जो सर्कुलर कॉलम है, गोल कॉलम है, ये तो मानिए इसमें चार चांद लगाते हैं, ठीक है। चलिए घर के अंदर लिए चलता हूँ। चलिए आपको इस घर में एंट्री दिलवाता हूँ। बिल्कुल पेन और पेज के साथ में दोस्तों रेडी रहिए, हो सके तो ड्रॉ भी करते चलिए कि आपको बिना पैसे खर्च करे दोस्तों बिल्कुल मुफ्त में आपके घर का नक्शा मिल जाए। यही हमारा प्रयास है। जो लोग ग्रामीण क्षेत्र में हैं, जिनकी पहुंच इंजीनियर से डायरेक्ट नहीं है दोस्तों, वो हमारे चैनल का भरपूर फायदा ले सकते हैं। तो चलिए, ये है घर का मेन एंट्रेंस। मेन एंट्रेंस कम से कम चार फीट का रखिए, काफ़ी सही है। ओपनिंग्स वगैरह जितना रहेगा उतना सही रहेगा। ये घर का हॉल है, ठीक है। ये घर का हॉल कुछ एल शेप में है, ठीक है। इधर से स्टार्ट हो रहा है और इस तरह से एल की तरह मुड़ा हुआ है, ठीक है। इस वाले कॉर्नर से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे एक बेडरूम है, ठीक है। और बेडरूम ऐसा वैसा बेडरूम नहीं है दोस्तों। अगर इसकी साइज की बात कर ली जाए तो ये तेरह फीट बाई ग्यारह फीट में है, ठीक है। ग्यारह बाई तेरह का काफ़ी सुंदर और दो विंडो के साथ में दोस्तों ये बेडरूम बनाया जा रहा है। तो इस तरीके से काफ़ी स्पेसियस दोस्तों आप घर बनवाइए, बहुत के लिए भी सही रहेगा और आपको रहने में अच्छा भी लगेगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम है। आठ फीट इसकी दोस्तों चौड़ाई है और अगेन इसके ऊपर में दोस्तों जो है वो स्टोरेज बॉक्स का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। इस वाले कॉर्नर पे भी एक उसी साइज का दोस्तों यहाँ पे एक बेडरूम बनाया जा सकता है, ये देख सकते हैं। अगेन दोस्तों कॉर्नर वाले बेडरूम में दो विंडो दिए गए हैं। और देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो स्टोरेज बॉक्स बाथरूम के ऊपर बनाया गया था उनका ओपनिंग यहीं पे निकाला गया। आप चाहें तो आधे को पार्टीशन करके यहाँ पे और आधे को पार्टीशन करके दोस्तों आगे वाला जो सामने वाला बेडरूम है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से इसमें भी दोस्तों ओपनिंग खोला जा सकता है बीच से इस स्टोरेज बॉक्स को पार्टीशन करके, ठीक है। आधे इसमें आधे इसमें, ठीक है। दोनों के लिए सामान रखने का स्टोरेज बॉक्स मिल जाएगा। दोस्तों ये हो गया, दो बेडरूम ऑलरेडी हमने दिखा दिया है।
स्टेयर रूम दिखाऊँगा। तो हमारी जानकारी अगर आपको अच्छा लग रहा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके तब आगे बढ़ते चलिएगा। बहुत जल्द वीडियो खत्म करने वाला हूँ दोस्तों। ये है घर का स्टेयर रूम। अगेन दोस्तों देखेंगे यहाँ से भी एक एंट्रेंस का ऑप्शन दिया गया है ताकि रेंटर वगैरह रहें तो आपको किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो, ठीक है। हॉल से इस तरीके से गेट लगा दीजिए, आपको जब एक्सेस करना हो जाइए, वरना दोस्तों इस तरीके का इस्तेमाल जो है वो रेंटर करेंगे। ये वाला जो पार्टीशन आप देख सकते हैं दोस्तों, ये वाला अगेन आप देखेंगे कि एक गेस्ट रूम बनाया जा रहा है, ठीक है। ये वाला गेस्ट रूम है, या फिर इसको अगर आपको बेडरूम्स नहीं चाहिए तो आप इसको हॉल वन भी रख सकते हैं, ताकि दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा जो है वो पैसेज बनाया गया है। इस जगह को दोस्तों आप जो है वो पूजा रूम के तौर पे भी डेवलप कर सकते हैं, या फिर दोस्तों गेस्ट वगैरह को बैठाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। उस तरफ से हमने एंट्री लिया था दोस्तों, इस बार चलिए इधर से मैं आपको एंट्री दिलवाता हूँ। इस तरीके से अगर आपका गेस्ट दोस्तों एंट्री करते हैं तो यहाँ पे बैठने वगैरह का आप व्यवस्था कर सकते हैं, ठीक है। ये अगेन दोस्तों उनका रूम हो सकता है, गेस्ट रूम हो सकता है, या तो हॉल वन इसको बना सकते हैं। अगेन दोस्तों आप देखेंगे कि मैं हॉल में आ चुका हूँ। ये बेडरूम हमने पहले दिखा दिया आपको, ये वाला बाथरूम पहले ही दिखा दिया है, storage box, bedroom, stair room, guest room, उसके बाद दोस्तों पैसेज मैंने दिखा दिया था। अब यहाँ पे भी एक बेडरूम बनाया गया है, ठीक है। यहाँ पे एक बेडरूम बनाया गया है जिसमें एक ही खिड़की दिया गया है और लास्ट में यहाँ पे अग्निकुंड में किचन दिया गया है। तो कंप्लीट सेटअप बहुत ही कम जगह में। जगह की बात कर लेते हैं दोस्तों, कितना जगह इसमें लगा है। खासतौर पर ग्रामीण क्षेत्र में इस तरीके का अगर घर बनवाएंगे ना, बहुत सही लुक भी आता है दोस्तों। एक बार इसका सराउंडिंग चेक कीजिए, ठीक है, कितना ग्रीनरी यहाँ पे है, ये देखिए, ठीक है, कुछ इस तरीके से। डायमेंशन दोस्तों ये जो है वो 35 फीट बाई 40 फीट में बनाया गया है। ये पोर्टिको का हमने डायमेंशन नहीं लिया चूंकि ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास जगह नहीं है। फ्रंट में दोस्तों कुछ छोटा सा डिजाइन क्रिएट करके इस जगह को भी बचाया जा सकता है। फिर मिलते हैं, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद।